हेलो गाइस, आज हम लोग बात करेंगे मराठा साम्राज्य की, जो हिस्ट्री का एक महत्वपूर्ण ऑप्शन है। तो बात करते हैं पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन कहता है गोरिल्ला युद्ध के पथ प्रदर्शक कौन थे? मतलब कि गोरिल्ला जो युद्ध था वो प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? ये आपके शिवाजी ने की थी। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? पेशवा कहा जाता था प्रधानमंत्री को। चौथ क्या था उस समय? चौथ आपका कर हुआ करता कि आपका एक बटा चार भूमि का एक बटा चार हिस्सा जो आय प्राप्ति उसका एक बटा चार हिस्सा चौथ के रूप में देना पड़ता था। मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक कौन माना जाता है? तो बालाजी विश्वनाथ को मानते हैं। यूरोपीय शक्तियों में किसने शिवाजी को तोपें दी थी? तो अंग्रेजों ने ही शिवाजी को तोपें प्रदान की थी। ये वाला क्वेश्चन वैसे कभी आया नहीं है। शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों पर हस्तांतरित किया? तो पुरंदर की संधि के द्वारा हस्तांतरित किया था। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो रायगढ़ में हुआ था। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? तो औरंगजेब के शासनकाल में संभाजी की हत्या कर दी गई थी। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो रायगढ़ ये राजधानी थी इनकी। इसके बाद पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में हुई थी। ये किन्ने किन के बीच हुई थी? तो उस समय अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण हुआ था। अहमद शाह अब्दाली और पेशवा बाजीराव सेकेंड के मध्य आपकी पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। और इसमें जो आपके आपका जो आपका शिवाजी मराठा आपका मराठा साम्राज्य था, इसमें बहुत मतलब मात खाया था और बहुत सारे मराठाओं की मृत्यु हुई थी। शिवाजी ने सर्वाधिक किससे प्रभावित थे? जीजाबाई से प्रभावित थे। अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किस शासन के शासनकाल में थी? ये शिवाजी के शासनकाल में जानी जाती है, यानी आपका मराठा साम्राज्य में प्रसिद्ध थी। ठीक है, मराठा। दास बोध के रचनाकार कौन है? समरदास हैं। ये आपके मराठी आपके क्या नाम है संत हैं। अगला क्वेश्चन कहता है लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सम्राट कौन था? तो पेशवा बाजीराव द्वितीय। सर सरंजामी प्रथा किससे संबंधित थी? मराठा भू राजस्व संबंधित थी। ये क्वेश्चन कभी नहीं आया है। वह कौन सा सेना नायक था जिसने बीजापुर के सुल्तान से सोलह सौ उनचास में शिवाजी को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था? तो अफजल खां को भेजा गया था और अफजल खां की मृत्यु शिवाजी के हाथों हो गई थी। ठीक है, शिवाजी ने इसे मार दिया था। अगला क्वेश्चन कहता है शिवाजी मुगलों की कैद से भागने भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? आगरा आगरा में ये कैद थे। ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? जीवाजी राव सिंधिया ने की थी। एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा, वह कौन था? काशी राज पंडित था। शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो शिवनेर के शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए थे? आपके सोलह सौ छियासठ में उपस्थित हुए थे, वहाँ बुलाया गया था उनको और वहाँ पर ही कैद कर दिया गया था। संभाजी के बाद मराठा शासन को किसने सरल और कारगर बनाया? तो बालाजी विश्वनाथ ने बनाया था। शिवाजी के अष्टप्रधान का सदस्य जो विदेशी मामलों की देखरेख करता था वह कौन था आपका? अष्टप्रधानों में आपका सुमंत हुआ करता था जो विदेशी मामलों की देखरेख करता था। शिवाजी के समय अष्टप्रधान को क्या कहा जाता था? आठ मंत्रियों की एक परिषद, यही इसी को हम अष्टप्रधान बोलते थे। शिवाजी कब छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्याभिषेक करवाया? तो सोलह सौ चौहत्तर में ही शिवाजी छत्रपति की उपाधि को धारण करते हैं और राज्याभिषेक करवाते हैं। शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान कौन सा था? तो कर्नाटक सैन्य अभियान आपका इन, इनका अंतिम था। शिवाजी ने पहाड़ी चूहा और साहसी डाकू को संज्ञा किसने दी है? औरंगजेब ने कहा है। वैसे ऐसा क्वेश्चन ही कभी नहीं आया है। औरंगजेब की मृत्यु के समय मराठा नेतृत्व किसके हाथ में था? उस समय आपका ताराबाई के हाथ में था। सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी के काल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध होता है। युद्ध का परिणाम भी क्या था? किसी भी पक्ष की जीत नहीं हुई थी इस युद्ध में, ठीक है। तृतीय जो आपका होता है आपका आंग्ल मराठा युद्ध अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह के बीच, इस समय अंतिम संधि थी आपकी कानपुर की संधि। ये क्वेश्चन कभी नहीं आया, ठीक है। किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था? तो माधवराव नारायण के समय हुआ था। इस समय मराठा बहुत मतलब कमज़ोर हो चुके थे कह सकते हैं, इसलिए कोई भी युद्ध जीत नहीं पा रहे थे। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध एवं तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के समय पर मराठी पेशवा कौन था? बाजीराव द्वितीय था। मराठा साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? बाजीराव द्वितीय था। किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? तो माधव राव को कहा जाता है। शिवाजी के बाद किसने गोरिल्ला युद्ध का संचालन किया? तो बाजीराव प्रथम ने किया था। किस मराठा पेशवा को मैकियावेली कहा जाता है? तो नाना फडणवीस को कहा जाता है। किसने पानीपत के युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया था? तो सदाशिवराय सिंधिया ने किया था। किसने पुर्तगालियों से सॉलसेट द्वीप और बेसिनों के छीन लिया था? तो बाजीराव प्रथम ने छीन लिया था। मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन सी थी? तो ताराबाई थी। शिवाजी ने बहुत म... शिवाजी ने मजबूत नौसेना का गठन किया था। शिवाजी का सर्वप्रथम नौसेना बेड़ा कहाँ पर स्थापित था? तो ये कोलाबो में स्थापित हुआ था। अगला क्वेश्चन कहता है मराठा राज्य के संस्थापक कौन थे? तो शिवाजी थे। शिवाजी के पिता क्या नाम था? शाहजी भोसले। माता का क्या नाम था? जीजाबाई नाम था। गुरु कौन थे? इनके गुरु समर्थ दास इनके गुरु थे। ये चारों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। भीमसेन ने किस पुस्तिका पुस्तक से मुगल मराठा साम्राज्य की जानकारी मिलती है? तो नुस्खा ए दिल को दिल कुशा से मिलती है। अफजल खां की शक्ति को कुचल कर शिवाजी ने किस दक्षिण राज्य पर अधिकार कर लिया? तो पन्हाला पर आक्रमण कर लिया था। शिवाजी के निर्देशन पर किसने विस्तृत भू सर्वेक्षण किया था? तो अन्नाजी दंतो ने किया था। ये क्वेश्चन कभी नहीं आया।
इसके बाद चौथ वसूलने वाले अधिकारी को, चौथ वसूलने वाले अधिकारी को क्या कहते हैं? तो काम विषदार कहा जाता था उस समय। विधवा पुनर्विवाह पर पर विधवा पुनर्विवाह पर लगाया जाने वाला कर कौन सा था? पतदाम। ये क्वेश्चन कभी आया नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है। घुड़सवार सेना का एक नियमित संगठन कौन सा था? तो पागा सेना प्रमुख सेना थी। मावा मा, मावली कौन थे? ये आपके पहले पहाड़ी लड़ाकू जाति के लोग थे जो पहाड़ों पर लड़ा करते थे। घुड़सवार का प्रधान सेना प्रधान कौन होता था? सर ए नौबत हुआ करता था। मराठा काल में भूमि का लेखा जोखा कौन करता था? तो कुलकर्णी। कुलकर्णी अपने मूवी में से सुना होगा। और लेखपाल यानी लेखपाल भी उसे हम कह सकते थे। मराठा प्रशासन में सैन सैनिकों की भर्ती, सेना का प्रबंधन और अनुशासन कौन बनाए रखता था? तो सर ए नौबत को इसका सब कार्यभार सौंपा गया था। फौजदारी और दीवानी के मुकदमों को किस आधार पर न्याय किया जाता था? तो एक ही आधार था मनुस्मृति, क्योंकि उस उस समय पर आपके जो अंग्रेज थे मनुस्मृति पर ही आधार बनाकर हिंदुओं को न्याय दिया करते थे। इसके बाद हम पढ़ेंगे मध्यकालीन में जितना भी विविध पोर्शन है जो बच जाते हैं, जो, जो क्वेश्चन छूट गए होंगे उन सबको हम आगे कवर कर लेंगे। ठीक ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, tata, bye bye.